और वो सरकार जो मोदी जी दसवीं क्लास, आठवीं क्लास, बारहवीं क्लास, ग्रेजुएशन के बच्चों को मन की बात करके पेपर कैसे देना चाहिए, परीक्षा कैसे देनी चाहिए, गुरु ज्ञान देने वाले देश के प्रधानमंत्री जी विदेशों में घूम रहे हैं और एक भी परीक्षा ढंग से नहीं करवा पा रही है। दो करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष नौकरियां देने का एनटीए है, उसके डायरेक्टर को हटाना पड़ा। इन्होंने सीएसआईआर नेट है वो इनको रद्द करनी पड़ी।
केंद्र सरकार जब मोदी जी के नेतृत्व में 10 साल से जब से बनी है तब से एक भी परीक्षा ढंग से नहीं करवा पा रही है। जो वादा उन्होंने लोगों से किया था 2 करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष नौकरियां देने का, उसमें पूरी तरह से विफल रही है। पेपर लीक को लेकर केंद्रीय स्तर पर कड़ा कानून बनाना चाहिए, मगर हमारे खिलाफ दुष्प्रचार किया गया। केंद्र की सरकार ने इस ओर कभी ध्यान दिया ही नहीं। और ये कहना है rajasthan के PCC chief govind singh dotasara का। govind singh dotasara ने नीट परीक्षा 2024 स्थगित होने पर कहा कि नीट परीक्षा विवाद के बीच केंद्र सरकार ने एनटीए प्रमुख सुबोध कुमार सिंह को हटा दिया। वहीं rajasthan के शिक्षा मंत्री madan dilawar के बयान पर भी उन्होंने पलटवार किया। govind singh dotasara ने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
देखिए, केंद्र सरकार जब मोदी जी के नेतृत्व में 10 साल से जब से बनी है तब से एक भी परीक्षा ढंग से नहीं करवा पा रही है। जो वादा उन्होंने किया था दो करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष नौकरियां देने का, उसमें पूरी तरीके से विफल रही है। और हम बार-बार कहते थे कि ये केंद्रीय स्तर के ऊपर कानून बनना चाहिए, कड़ा कानून बनना चाहिए पेपर लीक का लेकर के, लेकिन हमारे खिलाफ दुष्प्रचार किया गया, लेकिन केंद्र की सरकार ने कभी भी इस ओर ध्यान नहीं दिया। आज जो नीट यूजी जो है उसमें चौबीस लाख तेईस लाख के लगभग बच्चे बैठे हैं, वो पेपर लीक हो गया, पूरे तरीके से प्रमाणित हो गया। बिहार में इनकी अलायंस की जो सरकार है उसके उप मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि यहाँ पर पेपर लीक हो गया, कई स्टेट्स में कह रहे हैं पेपर लीक हो गया, हमारे rajasthan में भी पेपर लीक हो गया। और पूरे तरीके से जो तेईस चौबीस लाख बच्चे हैं वो पूरे आंदोलनरत हैं, सुसाइड कर रहे हैं, अवसाद में जा रहे हैं, डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, सड़कें रोक रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, लेकिन इनके कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। आप देखिए जो इनकी एनटीए है, जो एजेंसी है, ये इन्होंने 2017 में शायद बनाई थी, उसके बाद में एक भी पेपर ये ठीक नहीं कर पाए। आज आप देख सकते हैं कि नीट पीजी है उसको निरस्त कर दिया इन्होंने, यूजीसी नेट है उसको रद्द कर दिया इन्होंने, सीएसआईआर नेट है वो इनको रद्द करनी पड़ी, नीट यूजी की सीबीआई को जांच देनी पड़ी, इनके जो एनटीए है उसके डायरेक्टर को हटाना पड़ा। अब इसके बावजूद भी आप परीक्षा निरस्त नहीं कर रहे हो, अपनी जिद्दी कर रहे हो। और वो सरकार जो मोदी जी 10वीं क्लास, 8वीं क्लास, 12वीं क्लास, ग्रेजुएशन के बच्चों को मन की बात करके पेपर कैसे देना चाहिए, परीक्षा कैसे देनी चाहिए, किस प्रकार से उनको जो है तैयारी करनी चाहिए, वो गुरु ज्ञान देने वाले देश के प्रधानमंत्री जी विदेशों में घूम रहे हैं और इस मुद्दे के ऊपर जो लाखों लाखों बच्चों के भविष्य से जुड़ा हुआ सवाल है उसके ऊपर वो चुप हैं। ये पूरी तरीके से फेल हो चुके हैं। और rajasthan में मैं आपको लिख के दे रहा हूं कि 5 साल में एक भी भर्ती ढंग से ये नहीं कर पा पाएंगे, क्योंकि इनका विजन ही नहीं है। इनको तो केवल एंटी इनकम्बेंसी फैला करके जहां इनकी सरकारें नहीं है वहां सत्ता लूटने का काम करना था, जो कर रहे हैं। इसके अलावा इनका कोई विजन नहीं है, छात्रों से उनका कोई लेना देना नहीं है, न कोई मंत्री, न कोई मुख्यमंत्री, न केंद्र का मंत्री सक्षम ही नहीं है कोई बयान देने के लिए। जिस नीट यूजी की आप बात कर रहे हो उसकी जब सीबीआई को जांच इन्होंने दे दी तो परीक्षा अब आप उसको आगे काउंसलिंग के लिए कैसे बढ़ सकते हो? उसको निरस्त करा के तुरंत दूसरी करानी चाहिए। अभी जो ग्रेस मार्क दिए थे उसमें भी इन्होंने जो है वो दोबारा एग्जाम करा रहे हैं कुछ बच्चों की, क्या फायदा आप बताइए? जब बच्चे संतुष्टि नहीं हो रहे हैं और पूरी तरीके से प्रमाणित हो चुका है कि ये पेपर लीक हो गया, एक एक सेंटर से छह छह आठ आठ टॉपर आ रहे हैं, पूरे बीजेपी के नेता भी कह रहे हैं, congress के नेता भी कह रहे हैं, प्रमुख विपक्षी दल भी कह रहे हैं कि ये बच्चों के साथ में अन्याय हो रहा है और ये पेपर लीक हुआ, आप इसको ठीक आनन फानन में आप बताइए 2024 का पेपर लीक का जो कानून बनाया इन्होंने, ये पहले भी तो बना सकते थे। हमारे rajasthan में ठीक है पेपर लीक हुआ, बट सरकार ने तुरंत दूसरी एग्जाम कराई और दूसरी एग्जाम करा के 2 पेपर लिए, 2 पेपर लेके बच्चों को नौकरी दी। आज आ, कोई नहीं कह सकता कि साहब बच्चे नौकरी नहीं लगे। ये तो रायता फैलाने में लगे हुए हैं और ये एक परसेप्शन बनाने में लगे हुए हैं कि देखो हम तो ईमानदारी से पेपर करवाते हैं लेकिन congress नहीं करा पाई। अब डबल इंजन की सरकार है ना, rajasthan में भी नीट का पेपर आउट हुआ है, बिहार में भी हुआ है, हिंदुस्तान के कई स्टेट्स में हुआ है और दिल्ली में भी हुआ है। तो उसके बावजूद भी ये नीट की एग्जाम निरस्त नहीं करना ये हठधर्मिता है, बच्चों के भविष्य के साथ में कुठाराघात है, जिसको congress पार्टी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। हमने पहले भी प्रोटेस्ट किया है, आगे भी प्रोटेस्ट करेंगे। इन बच्चों के साथ में हम कंधे से कंधे मिला करके खड़े रहेंगे। देखिए, मैं आरएसएस पे हमलावर रहता हूं, इसलिए आरएसएस ने एक एजेंडा दे रखा है madan dilawar को, और वो सारे दिन गाली निकालते रहते हैं, इसके अलावा वो कोई काम नहीं करते। शिक्षा और पंचायत राज जैसा महत्वपूर्ण विभाग आरएसएस और बीजेपी ने madan dilawar जी को दे रहा है, जो मानसिक रूप से बिल्कुल विकलांग हो चुके हैं। उनकी कोई आइडियोलॉजी नहीं है, उनका कोई विजन नहीं है शिक्षा को लेकर के, प्रदेश के बच्चों को लेकर के। आज तक उन्होंने एक भी बयान शिक्षा को लेकर के दिया हो, कैसे बच्चों का स्वर्णिम भविष्य बनाना है, कैसे हमको जो ड्रॉप आउट बच्चे हैं उनको क्या करना है, टीचर्स की कैसे सुविधा करनी है, उसको लेकर के नहीं देंगे, वो हमको गाली निकालते रहेंगे। मैं तो ये कहना चाहता हूं मुख्यमंत्री जी से, और अगर वो आरएसएस की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं तो उनको भी कहना चाहता हूं कि क्या यही आपका चरित्र है? क्या शिक्षा मंत्री आपको इसलिए बनाया इनको कि इनको केवल govind dotasara को और अशोक गहलोत को गाली निकालनी है? ये डबल इंजन की सरकार है। यहां पर एसआईटी गठित है पेपर लीक को लेकर के, और केंद्र भी ईडी की जांच कर रहा है, एफआईआर लॉज हैं, तो जो कार्रवाई जिसके खिलाफ बनती है कीजिए ना, मना कौन कर रहा है आपको? अगर किसी ने जहर खाया है तो वही तो जहर से मरेगा, तो दिक्कत कहां है? लेकिन बकवास करना, फिजूल की बातें करना, लोगों को भ्रमित करना, एक वातावरण गंदा करना, ये मैं समझता हूं कि ये हो सकता है बीजेपी और आरएसएस की आइडियोलॉजी हो, मैं कुछ नहीं कहता, लेकिन ऐसे व्यक्ति को शिक्षा मंत्री और पंचायत राज मंत्री बना करके बीजेपी और आरएसएस अपनी मानसिक मानसिकता का परिचय दे रहा है कि हम किस तरीके के लोग हैं और किस तरीके का विजन हमारा है जो प्रदेश के बच्चों के लिए या शिक्षा के क्षेत्र में हम देना चाहते हैं, ये शायद वो करना चाहते हैं। मुझे कुछ नहीं कहना, मुझे इतना कहना है कि शिक्षा मंत्री जी का पहले इलाज कराएं मुख्यमंत्री जी, और उसके बाद में उनको शिक्षा के क्षेत्र में और पंचायत राज के क्षेत्र में काम करने के लिए कहें। अगर वो ये नहीं कर पाते हैं तो जो जिस तरीके से आदिवासी हमारे भाई बहनों के लिए डीएनए की जांच और बाप तक को चैलेंज कर दिया, मैं समझता हूं इससे घृणित बयान मैंने मेरी समझ लेने के बाद में कभी किसी व्यक्ति का ही नहीं देखा। ये तो मंत्री है, ये किस मुंह से आदिवासी भाइयों के बीच में जाएंगे? और उन आदिवासी भाइयों के लिए जो 1900 आदिवासी भाई देश की स्वतंत्रता संग्राम में शहीद हो गए देश की आजादी के लिए, उनके आप डीएनए को चैलेंज कर रहे हो, उनके बाप को चैलेंज कर रहे हो, तो इससे निम्न मानसिकता, इससे घटिया मानसिकता कोई हो नहीं सकती है। भगवान इनको सद्बुद्धि दे। भारतीय जनता पार्टी को और आरएसएस को तुरंत इस पे विचार करना चाहिए कि ऐसे मंत्री का इस्तीफा लेकर के स्वयं की तरफ से माफी मांगे और इनका डॉक्टर को।